हेलो स्टुदेंट्स आज हम एक्सरसाइज 2.2 का सेकेंड कोश्चिन करेंगे स्टुदेंट्स जैसा कि हम एक वीडियो में जो प्रिवेस वीडियो में डिसकस कर चुके हैं कि आपको अगर sum of the zeros और product of the zeros दिया हूँ और हमें अगर polynomial ना दी हो तो polynomial फाइन कर सकते हैं तो हमारे पास वो formula है कि हम क्या करते थे वहाँ पर यह लिखा आपने x square x square और minus में आप लिखेंगे यहाँ पर bracket sum of the zeros यह हम एक बडिसकस कर चुके हैं और इसके साथ में आता है आपका x और प्लस में क्या आता है आपका product of the zeros तो student यह काफी easy सा formula है learn करने में इतनी दिक्कत भी नहीं होती बच्चों को तो यह आपका हो गया x square minus sum of the zeros multiply by x प्लस में इसको हम एक बार लिख लेते हैं फिर बाद में इसको यहाँ sum को s c denote कर लेंगे product of को p से कर लेंगे बार बार लिखने की बजा है तो अब आपको फर्स्ट केस में आप discuss करते हैं तो इस वीडियो में student हम first, second और third part को solve करेंगे तो यह आपका first part है जिसमें आपको sum दिया हो है जो first आपका दे रखा क्योंकि respectively sum आपका first quantity है और product आपका second quantity है तो हमने क्या लिखा x square minus sum of the zeros आपका कितना है 1 by 4 है और आपका यह हो गया x और आपको क्या करना product of zeros करना है तो product of zeros यहाँ plus sign है यह negative है तो minus का बन हो जाएगा क्योंकि plus minus कितना होने माला है minus ही होने माला है तो आप आपने देखा कि इसमें जो है इस x के साथ में जो इसका coefficient है वो क्या है division में दे रखा मतलब 1 by 4 है integer quantity नहीं है आपका fraction में दिया होगा है rational number है कोई 1 by 4 है fraction quantity है तो इसमें हमने example एक बर दिया था introduction to polynomials में कि अगर कोई इस तरह की fraction आती है तो हम देखते है fraction का जो denominator हो 4 है अगर हम ऐसी equations के अंदर इसको 4 से multiply कर लें क्योंकि कोई दिक्कत नहीं है आप सभी कोई multiply करेंगे तीनों terms को अगर आप इसे 4 से multiply कर लें तो first आपका कितना हो जाता है 4 x square इसको 4 से करेंगे 4 multiply होगा तो सिर्फ कितना बचेगा आपका x बचता है और minus में कितना हो जाता है आपका 4 हो जाता है तो इस तरह की equations जब आपका यहाँ पे कोई fraction number आ जाता है तो आप इसको solve करने के लिए उस denominator से अगर आप multiply कर लेते तो आपकी इस फ्रेक्शन से free हो जाती equation तो आपका सारी quantity सारे constant coefficients किस form में आ जाते हैं इंटीजर form में आ जाते हैं तो student यहाँ पे यह तो आपका हो गया first part अब उसके बाद हम करेंगे इसका second part second part में आपको दिया हुआ है sum of the zeros तो दिया हुआ product sum of the zeros root 2 और product दे रखा है आपको 1 by 3 दे रखा है तो इस बार जो आपका second part student इसमें आपको दिया हुआ है sum तो आपको दे रखा है root 2 और product जो आपको दिया हुआ है इस बार क्या दिया हुआ 1 by 3 दिया हुआ student इसमें आप एक बार यहाँ से देख भी सकते हैं कि है root 2 and 1 by 3 दे रखा है कि आपका negative या positive कोई चीज गलत नहीं होनी चीए पूरा question आपका formula क्या था x square sum of the zeros आप लिख चुके हो एक बार यानि कि इसको बार बार लिखने की जूरुत नहीं root 2 इसके multiply में आपका आएगा x और plus में product of the zeros क्योंकि देखो positive है यह क्या दिखाओ positive है और यहां पर positive होता है formula में तो sign कैसा रहेगा positive लेकिन इस पार आपको दिखाई दे रहा है कि 3 denominator में आ रहाए constant में इसे हम fraction से free करना चाहते हैं तो इस वाली equation में student आप क्या करेंगे 3 से multiply कर लेंगे 3 से अगर आप multiply करते हैं क्योंकि denominator 3 है मैंने आपको बोला कि denominator से multiply करते हैं माइनस में कितना आएगा 3 root 2 और यह आएगा आपका x और इस quantity को जब 1 by 3 को अगर आप इस 3 से multiply करेंगे क्योंकि आपको individually सब को करना है first को करना है फिर second को करना है फिर third को करना है 3 को 1 by 3 से करेंगे तो 3 और 3 क्योंकि cancel हो जाएंगे सिर्फ कितना बचेगा 1 तो आपका यह आएगा automatically सिर्फ यह बचेगा आपका solve करके तो इस case में आपका answer कितना आता है 3 x square minus 3 root 2 x plus में कितना आ जाता है student आपका 1 फिर आपका next part है next part में आपका कितना दे रखा है sum of the zeros तो दे रखा है आपको 0 और product दे रखा है root 5 इस case में आपका sum of the zeros क्या दे रखा है student 0 और आपका product इस case में क्या दे रखा है root में 5 दे रखा है तो अब आपको formula च्छे से clear हो गया है यह आपका है third part इसको हम लिख लिख लेते हैं आपे confusion ना हो एक स्कुर्स कितना है जीरो लिख लिए एक समने लिख लिए साथ में और प्लस में कितना लिखना है प्रोड़क्ट ओफ दी जी रोज तो यह कितना बचेगा यह माइनस 0x तो यहां से खत्म क्योंकि 0x से मल्टिप्लाइब होगे तर्म तो आने वाली नहीं है सिर्फ प्लस मे 2 के जो 3 parts हैं, यहां तक आप solve कर चुके हो, आने वाली वीडियो में हम इसे बचे हो parts solve करेंगे, thanks.